अनिदाता और सरकार के बीच ठन गई है अपनी मांगों को लेकर अनिदाता दिल्ली की सीमाओं पर डटे हुए हैं विपक्ष भी अनिदाताओं के समर्थन में आवाज उठा रहा है कॉंग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहूल गांधी तो लगातार सरकार को घेरते ही रहते हैं आज भी राहूल गांधी ने अनिदाताओं के समर्थन में ट्वीट किया है और अपने ट्वीट से अनिदाताओं के होसला अवजाई की है देखिए इस रिपोर्ट में अपनी मांग पर अनिदाता 32 दिन से दिल्ली की सीमाओं पर डटे हुए हैं सरकार से अपनी मांग को लेकर अड़ गए हैं कि सरकार नएक्रिशी कानून को रद्द कर दे लेकिन सरकार भी अपने रुख पर कायम है और साफ कर दिया है कि संशोधन किया जा सकता है लेकिन कान वापस नहीं लिया जाएगा वहीं अनदाताओं के समर्थन में विपक्ष भी लगातार अपनी आवाज बुलंद कर रहा है कॉंग्रेस पूर्व अध्यक्ष राहूल गांधी ने ट्वीट कर अनदाताओं का हौसला अवजाई करते हुए द्वारीका प्रसाद महेश्वरी की लिखी हुई कवीता के तर्श पर कुछ पंक्तियां शेयर की राहूल गांधी ने लिखा कि वीर तुम बढ़े चलो धीर तुम बढ़े चलो वाटर गन की बोच्छार हो या गीदर भब की हजार हो तुम निडर डरो नहीं तुम निडर डटो वहीं वीर तुम बढ़े चलो अन्यदाता तुम बढ़े चलो आपको बता दे कि शनिवार को भी अन्यदाताओं के आंदोलन का समर्थन करते हुए राहुल गांधी ने एक वीडियो शेयर करते हुए ट्वीट किया था कि मिट्टी का कड़कड गूंज रहा है सरकार को सुनना पड़ेगा और अब अन्यदा